वल्कम बैक टू दी अनदर वीडियो और आज की सूड में हम बात करने वाले हैं अर्थ डे यानि प्रित्वी दिवस क्यों मनाया जाता है दुनिया भर में परियावरण सेंडरक्षन को समर्थन देने के लिए हर साल 22 अपरिल को प्रित्वी दिवस मनाया जाता है बता दे कि प्रित्वी दिवस की सुरुवात अमेरिके सिनरेटर गैलोड नैंसल ने परियावरण की सिक्षा के रूप में की थी सबसे पहले इस दिन को मनानी की सुरुवात 1970 में हुई थी जिसके बाद आज इस दिन को लगबग 95 देशों में मनाया जाता है ग्लोबल वर्मिंग की समस्या दर्थी के लिए बहुत खतरनाक है इसे हमारे प्रित्वी का तापमान का अस्थर लगातार बढ़ रहा है ऐसे में इसे बचाए रखनी के लिए आहम कदम उठाये जाने की जरूरत है ऐसे में अगर दुनिया की ओर से प्रित्वी के परियावरन की रक्षा के लिए जरूरी प्रयास नहीं किये गए तो वह दिन दूर नहीं जब प्रित्वी पूरी तरह से प्रदूसित हो जाएगी और यहां जीवन बचाना असंभव हो जाएगा इसलिए इसे हरा भरा बनाए रखना बहुत जरूरी है अपनी प्रित्वी को बचाये रखने के उद्देश से ही पूरी दुनिया में विश्व प्रित्वी दिवस मनाया जाता है ताकि लोग जागरुख हो और उसको बचाने को आगे आए हर साल हम सब मिलकर विश्व प्रित्वी दिवस मनाते हैं और इसके जरी प्रित्वी के परियावरण को बहतर बनाने के लिए लोगों को प्रेरेट किया जाता है इसे मनाने का परपस यही है कि लोग पृत्वी के महत्व को समझे और परियावरण को बहतर बनाये रखने की प्रती जागरुखो यही वज़ा है कि इस दिन को परियावरण संरक्षन और पृत्वी को बचाने का संकल लिया जाता है तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और बाजू में जो बैल अइकन दिया है उसे प्रैस जरूर कर दे ताकि हमारा वीडियो आपको मिल सके सबसे पहले